नमस्कार, जनता के लिए जनता की आवाज़ JantaSamachar में आपका स्वागत है। आइए हम आपको दिखाते हैं अब तक की कुछ प्रमुख खबरें। कोरोना के डर से मुंह मोड़ा बुजुर्ग महिला की मौत के बाद पड़ोसियों ने खिड़कियां और दरवाजे भी किए बंद। दोपहर तक अंतिम संस्कार के लिए कोई नहीं आया। उसके बाद युवाओं ने पेश की नजीर। कोरोना में इंसानों के साथ इंसानियत भी दम तोड़ती नजर आ रही है। डर के इस माहौल में इंसानियत और हमदर्दी जैसे शब्द बौने साबित होने लगे हैं। ऐसी ही रुला देने वाली घटना रांझी में हुई। यहां बुजुर्ग मां की मौत के बाद अकेली रह रही बेटी और नातिन पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। मोहल्ले वालों ने मदद नहीं की, अपने घरों की खिड़की.दरवाजे बंद कर लिए। यह खबर क्षेत्र के कुछ युवाओं को लगी तो वे आगे आए। जबलपुर में नई बस्ती रांझी निवासी गीता रामटेके की शुक्रवार को शाम अचानक तबीयत खराब हुई। उल्टी.दस्त के बाद बेटी ललिता शनिवार को विक्टोरिया अस्पताल ले गई। वहां डॉक्टरों ने इलाज के बाद कोरोना का सैंपल लिया। रविवार सुबह छुट्टी दे दी। बेटी मां को लेकर घर पहुंची। थोड़ी देर बाद गीता की मौत हो गई। पड़ोसी मदद की जगह अपने घरों की खिड़की और दरवाजे तक बंद कर लिए। दोपहर तक शव घर में ही पड़ा रहा। कांधा देने के लिए चार लोग भी नहीं मिल रहे थे। बेटी ने निगम से लेकर कई स्वयंसेवी संस्थाओं को फोन लगाए, कोई आगे नहीं आया। थक हार कर वह मां की लाश के पास ही बदहवासी की हालत में अचेत हो गई। उसकी आठ साल की बेटी भी मां की आंचल को पकड़कर सो गई। इस परिवार के दर्द की जानकारी क्षेत्र के युवकों को हुई। संवेदना के आगे कोरोना का खौफ भी जाता रहा। युवकों ने आपस में मिलकर दो पीपीई किट की व्यवस्था की। युवाओं का हौसला देख मकान मालिक भी आगे आए। अर्थी का प्रबंध किया गया। फिर शव को शमशान घाट पहुंचने की परेशानी खड़ी हो गई। कई वाहन वालों ने हाथ खड़े कर दिए। फिर युवाओं का अपना संपर्क काम आया। एक दोस्त की लोडिंग गाड़ी बुलवाई। ललिता को हौसला दिया। संक्रमण के खौफ के बीच वृद्धा को कांधा दिया। इसके बाद शव को कोविड प्रोटोकॉल के तहत मुक्तिधाम ले गए। बेटी ललिता ने ही मां को मुखाग्नि दी। आप देख रहे थे अब तक की प्रमुख खबरें। आगे की प्रमुख खबरों को देखने के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, JantaSamachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।